तो सभी व्यूवर्स को नमस्कार व्यूवर्स, मैं Dr Pawan Oberoi आप सभी का एक बार फिर से अपने YouTube channel study with Dr Pawan Oberoi पे स्वागत करता हूं। तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है CCS University Meerut का M.A Second Year Private का क्वेश्चन पेपर डिस्कस करेंगे सोशलॉजी का, Social Change in India. तो जो प्राइवेट का सिलेबस है उसमें सारे एमसीक्यूज आते हैं CCS University Meerut और माँ शाकुंभरी यूनिवर्सिटी सहारनपुर में। तो CCS University Meerut और माँ शाकुंभरी यूनिवर्सिटी सहारनपुर के ऐसे स्टूडेंट्स जो 2024 में अपना एग्जामिनेशन देंगे M.A Second Year का, जिनके पास सोशलॉजी है, या ऑल ओवर इंडिया में ऐसी यूनिवर्सिटीज़ जहाँ पर एमसीक्यूज़ की प्रिपरेशन हो रही है, टीजीटी पीजीटी नेट के लिए जो क्वेश्चन चाहिए स्टूडेंट्स को, तो उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल वीडियो रहेगी। तो 28 मार्च 2023 में ये क्वेश्चन पेपर हुआ था इस साल। तो आप सब लोग सभी सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए study with Dr Pawan Oberoi. उसके बाद आप M.A Second Year Solved Paper Sociology के नाम से प्लेलिस्ट देखिएगा, वहाँ पर आपको 2021, 2022 और 2023 के पेपर जो हैं वो सॉल्व मिलेंगे। आप दो सौ दस रुपये में 2021, 22 और 23 के जो हैं पेपर ले सकते हैं solve. WhatsApp number description box में है 6396242878। तो आप गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम से अमाउंट डिपॉजिट करके आप मैसेज दीजिएगा कि किस किस सब्जेक्ट की आपको चाहिए। तो 7 पेपर होते हैं आपके, तो 7 या 21, तो आपको 21 पीडीएफ जो हैं तो केवल दो सौ दस रुपये में भेज दी जाएंगी। इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट्स को बहुत हेल्प मिलेगी क्योंकि उनके लिए मार्केट में कुछ भी इंग्लिश मीडियम में नहीं होता। स्पेशली कॉल मत कीजिएगा क्योंकि समय नहीं मिल पाता है रिसीव करने का, तो सिर्फ आप मैसेज भेजिएगा। जब समय मिलेगा तब आपको पीडीएफ भेजी जाएगी। एक दिन, दो दिन, एक घंटा, दो घंटा, ऐसा नहीं है कि आपने अमाउंट भेज दिया और आपको 5 मिनट के अंदर पीडीएफ शेयर कर दिया, क्योंकि एग्ज़ाम में बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं वो वेट करते हैं, क्यू में रहते हैं। तो चलिए, क्यू बुकलेट सीरीज़ मेरे को अवेलेबल हुई है, बहुत जल्दी जल्दी मैं रिवीजन पर्पस से डिस्कस करूंगा। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट पेपर है आपका Social Change in India. तो केवल क्वेश्चन और आंसर स्टूडेंट्स मैं डिस्कस करूंगा क्योंकि आधे घंटे की लगभग वीडियो बन जाती है, तो आपके रिवीजन पर्पस से है ताकि आपको पता लग जाए। ठीक है, प्लेलिस्ट जरूर विजिट कर लीजिएगा, M.A Second Year Solved Paper Sociology. तो नंबर फर्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सामाजिक संस्थाओं का परिवर्तन नहीं है? तो वो है आपकी युवा शक्ति की कमी। सेकंड, उदारीकरण का विस्तार किस लिए जरूरी है? तो किसी भी देश के आर्थिक विकास के लिए, ठीक है। तो जो है बहुत ज़रूरी होता है उदारीकरण, इंग्लिश में हम इसे लिबरलाइजेशन कहते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है कि सूचना प्रौद्योगिकी क्रांति के लिए नए उत्पादन या प्रति उत, उत्पाद क्या है? तो वो तीनों ही आपके हो सकते हैं, वो हिंसा या बेरोजगारी भी हो सकती है, और वो अश्लीलता से भरे जो हैं वो टीवी चैनल्स भी हो सकते हैं, या कोई आतंकवाद या कोई सफ़ेद पोश अपराध भी हो सकता है। तो इसमें डी आंसर करेक्ट है आपका, उपयुक्त सभी। और स्टूडेंट्स एक बात ध्यान रखिएगा कि जितने भी आंसर मैं आपको बता रहा हूँ ये CCS यूनिवर्सिटी की आंसर की के अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आपको लगता है कि कोई आंसर मेरे द्वारा गलत बताया गया है तो इसलिए गलत हुआ होगा क्योंकि CCS यूनिवर्सिटी की आंसर की में भी गलत होगा। तो आप अप-, बिल्कुल फुली कॉन्फिडेंट हो तो आप अपना आंसर करेक्ट मानिएगा। गूगल पे चेक कर सकते हैं या आपके पास जो भी कोई स्टडी मटेरियल है आप उससे भी चेक कर सकते हैं। सामाजिक परिवर्तन निम्न में से कौन से समाज की विशेषता है? तो ऐतिहासिक, आधुनिक और औद्योगिक, ये तीनों ही हैं, तो डी राइट ऑप्शन है उपयुक्त सभी। निम्नलिखित में से कौन सा सामाजिक परिवर्तन का एक स्वरूप है? तो वो आंसर है आपका उपयुक्त सभी, क्योंकि प्रगति भी होगी, उद्विकास भी होगा और विकास भी होगा। तो डी सही आंसर है उपयुक्त सभी। सामाजिक ढांचे या सामाजिक संरचना में होने वाले परिवर्तन को क्या कहा जाता है? सीधी सी बात है, सामाजिक परिवर्तन ही कहा जाएगा। Themes and perspective on Indian sociology पुस्तक किसने लिखी? तो डी एन घनगारे। <coughs> सामाजिक परिवर्तन के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? निश्चित भविष्यवाणी। भारत में चिपको आंदोलन के साथ किसका नाम जुड़ा हुआ है? तो एनटीए नेट में भी आया हुआ क्वेश्चन है ये, तो वह सुंदरलाल बहुगुणा। ठीक है, समाजशास्त्र में सार्वभौमिकरण एवं संकुचितीकरण की अवधारणाएं किसने प्रतिपादित की हैं? तो वो है मेकिम मैरियट। निम्नलिखित में से कौन सा एक आधुनिकीकरण का लक्षण नहीं है? तो वो है प्रदत्त दिक्विन्यास। निम्नलिखित में से किसने भारत में परंपरा के आधुनिकीकरण का विश्लेषण किया है? तो वो है योगेंद्र सिंह। कौन सा समकालीन भारतीय समाज में आधुनिकीकरण का लक्षण है? तो लौकिकीकरण भी हो सकता है, पश्चिमीकरण भी हो सकता है और औद्योगिकीकरण भी हो सकता है। तो डी राइट आंसर है उपयुक्त सभी। The कौन सी consequences the consequences of modernity पुस्तक किसने लिखी? तो वो लिखी आपकी, ये एक्चुअली वर्ड है कॉन्सिक्वेंसेस, ठीक है, तो एंथोनी गिडेंस। संस्कृतिकरण की प्रक्रिया द्वारा किस प्रकार का परिवर्तन होता है? तो संरचनात्मक और पदमूलक दोनों ही प्रकार के परिवर्तन हो सकते हैं। तो सी राइट आंसर है ए और बी दोनों। सार्वभौमिकरण एवं स्थानीयकरण की अवधारणा किसने दी है? तो वो दी है मैकिम मैरियट ने। लघु एवं वृहद परंपराओं की अवधारणा के साथ किसका नाम जुड़ा हुआ है? तो वो भी मैकिम मैरियट का जुड़ा हुआ है। आर्य समाज की स्थापना किसने की? तो वो महर्षि दयानंद ने की थी। युग निर्माण आंदोलन के संस्थापक कौन हैं? तो वो हैं श्री आर एस आचार्य। भारतीय किसान यूनियन के साथ किसका नाम जुड़ा है? तो आप सब जानते ही होंगे चौधरी एम एस टिकैत का। भारतीय समाज एवं संस्कृति की आत्मा कौन सी है? तो वो है विविधता में एकता। सोशल चेंज पुस्तक किसने लिखी? तो वो लिखी डब्ल्यू ई मुरे ने। संस्कृति की अवधारणा किसने प्रतिपादित की है? तो वो की है एम एन श्रीनिवास ने। भारत के वैश्वीकरण की प्रक्रिया में कौन सा निम्नलिखित कारक बाधा नहीं है? तो वो है व्यक्तिक राजनीति। भारतीय समाज में हो रहे रूपांतरण के लिए उत्तरदायी प्रक्रिया है तो नगरीकरण भी हो सकती है, भूमंडलीकरण भी हो सकती है और औद्योगिकरण भी हो सकती है। तो डी इसका राइट ऑप्शन है उपयुक्त सभी। वैश्वीकरण की अवधारणा की शुरुआत कहाँ से हुई? तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये अमेरिका से हुई थी, है ना, ग्लोबलाइजेशन की शुरुआत। वैश्वीकरण के लिए सहायक प्रक्रिया है तो निजीकरण और उदारीकरण दोनों ही है, तो सी इसका सही आंसर है, ए और बी दोनों। भूदान आंदोलन किसने चलाया था? विनोबा भावे ने। धर्म निक्षेपीकरण के कारक हैं, तो आधुनिक शिक्षा भी हो सकती है, पाश्चात्य शिक्षा भी हो सकती है और भारतीय संस्कृति का धर्म निरपेक्षीकरण भी हो सकता है। तो डी राइट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। पारिस्थितिक विकास का प्रमुख तत्व क्या है? तो संतुलित, समन्वित और पोषणीय, ये तीनों ही हो सकते हैं। तो डी राइट ऑप्शन है उपरोक्त सभी।
किसने कहा कि किसी उद्देश्य या उद्देश्यों की पूर्ति हेतु द्वितीय तथा उच्च श्रेणी के साधनों की व्यवस्था प्रौद्योगिकी है, और प्रौद्योगिकी की जगह तकनीकी शब्द भी यूज होता है, तो वो है ए के सरन। किस प्रक्रिया में पश्चिमी पोशाक, खान पान, तौर तरीके, शिक्षा विधियां जैसे गैजेट होते हैं, खेल तथा मूल्यों आदि को सम्मिलित किया जाता है, तो वो है आपका वेस्टर्नाइजेशन, है ना, पश्चिमीकरण। भारत में सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम किस सन में पारित हुआ? तो सही आंसर है आपका सन 2000 में, है ना। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पूंजी का आदान प्रदान, व्यापार का आदान प्रदान, श्रम का आदान प्रदान तथा प्रौद्योगिकी का आदान प्रदान किस प्रक्रिया के तत्व हैं? तो ये सारे ग्लोबलाइजेशन के तत्व हैं ना, भूमंडलीकरण के। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रभाव भारत पर वैश्वीकरण का नहीं है? तो सीधी सी बात है, वो होगा राष्ट्रीयकरण। The consequences of modernity नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए क्वेश्चन रिपीट हो गया, शायद अभी रिपीट हुआ था, ये पीछे आया था, गिडेंस। ठीक है, चलिए, भारत में रेडियो प्रसारण कब प्रारंभ हुआ? सन 1925 में। Di dimensions of social change in India पुस्तक किसने लिखी? तो वो लिखी श्री निवास ने। सामाजिक परिवर्तन की प्रक्रिया है तो वो कभी सरल हो सकती है और कभी जटिल हो सकती है। भारत में उदारीकरण की प्रक्रिया का प्रारंभ हुआ था तो ये सन उन्नीस सौ बानवे में हुआ था, है ना, 1992 में। भारत में राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन का अध्ययन किसने मार्क्सवादी परिप्रेक्ष्य में किया? तो वो है A R Desai. Social ecology पुस्तक किसने लिखी? तो वो आर सी गुहा ने लिखी थी। किस भारतीय सामाजिक विचारक ने परंपराओं के अध्ययन पर जोर दिया? डीपी मुखर्जी ने। औद्योगिक क्रांति के क्या कारण हैं? तो आर्थिक भी रहे हैं, सामाजिक भी रहे हैं और राजनीतिक भी रहे हैं। तो डी राइट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। एक औद्योगिक समाज की पहचान है? तो वो सामाजिक गतिशीलता द्वारा होती है। नगरीकरण के कारण समस्याएं हैं, क्या होती हैं? तो वो अपराधों में वृद्धि जो है वो हो सकता है। तो ये इसका राइट आंसर है। भारत में कौन सा नगरीकरण एवं औद्योगिकरण का प्रभाव है? तो तीनों ही हो सकते हैं। संयुक्त परिवारों का विघटन भी हो सकता है, स्त्रियों को अधिक रोजगार भी हो सकता है और व्यक्तिवाद में वृद्धि भी हो सकती है। तो डी राइट ऑप्शन है उपयुक्त सभी। पर्यावरणीय अवक्रमण वह सामाजिक लागत है जो किसी देश को औद्योगिक विकास हेतु चुकानी पड़ती है। तो बिल्कुल यह बात बिल्कुल सही है, है ना, सत्य कथन है। पर्यावरण प्रभाव आकलन किसके लिए महत्वपूर्ण है? तो वो आपदा की भविष्यवाणी के लिए महत्वपूर्ण होते हैं। नर्मदा बचाओ आंदोलन था, तो वो एक जो आंदोलन था वो पृथ्वी संरक्षण आंदोलन था। पश्चिमीकरण में वृद्धि संस्कृतिकरण की प्रक्रिया को तीव्रता प्रदान करती है, तो ये कथन किसने कहा? तो ये योगेंद्र सिंह ने कहा। निम्न में से कौन सी आधुनिकीकरण की एक विशेषता नहीं है? तो वो है लौकिक मूल्यों में कमी। Social movement in India dash की कृति है, मतलब किसने लिखी है? तो वो लिखी है डी एन घन गारे की। मूल अर्थों में सामाजिक परिवर्तन का अर्थ संरचनात्मक परिवर्तन है, तो यह कथन किसका है? तो यह है डब्ल्यू ई मूरे का। सोशल स्ट्रेटिफिकेशन एंड चेंज पुस्तक किसने लिखी? तो वो लिखी योगेंद्र सिंह ने। वैश्वीकरण का सामाजिक सांस्कृतिक प्रभाव क्या है? तो इसमें भी तीनों आंसर हो सकते हैं। राजनीतिज्ञों का प्रभाव घटा, बाजार शक्ति अधिक मजबूत हुआ है, नौकर शाहों का प्रभाव घटा है। तो डी राइट आंसर है उपरोक्त सभी। सूचना क्रांति किसकी देन है? सूचना प्रौद्योगिकी क्रांति किसकी देन है? तो वो भूमंडलीकरण की देन है। सामाजिक परिवर्तन का कौन सा पहलू राजनीतिक जीवन की विशेषताओं को उन्नत करने में सहायता देता है? तो वो है आधुनिकीकरण। आमतौर पर वैश्वीकरण की प्रक्रिया का संबंध किस जगत से माना जाता है? वैश्वीकरण है ना, तो वो आर्थिक से, इकोनॉमिक। जातीय संरचना में परिवर्तन के क्या कारण हैं? तो इसमें भी समाज का खंडात्मक विभाजन भी हो सकता है, विवाह संबंधी प्रतिबंध भी हो सकते हैं और पेशे के अप्रतिबंधित चुनाव का अभाव भी हो सकता है। तो डी राइट ऑप्शन है उपयुक्त सभी।
निम्नलिखित में से कौन सा सामाजिक परिवर्तन का कारक है? तो तकनीकी भी हो सकता है, सांस्कृतिक विलंबन भी हो सकता है और संस्कृति में उतार चढ़ाव भी हो सकता है। तो डी राइट ऑप्शन है उपयुक्त सभी। प्रौद्योगिकी विकास ने देश में औद्योगिकीकरण की प्रक्रिया को बढ़ाया है, तो ये भी जो है बिल्कुल सत्य है। प्रौद्योगिकी धर्म की तुलना में सामाजिक परिवर्तन का कैसा कारक है? तीव्र। Social background of Indian nationalism पुस्तक किसने लिखी? आर ए देसाई ने। किस धर्मशास्त्री ने दक्षिण भारत के कुर्गों, सॉरी कुगों, कुर्गों ही हो सकता है, रे वर्ड शायद प्रिंट नहीं हो रहा है, कुर्गों में धर्म तथा समाज का अध्ययन किया, तो वो थे एम एन श्रीनिवास। निम्नलिखित में से कौन सा संस्कृतिकरण का आदर्श प्रतिमान है? तो वर्ण एवं जाति दोनों है। निम्नलिखित में से कौन सा भौतिक संस्कृति का उदाहरण है? तो वो है कंप्यूटर। औद्योगिकीकरण के प्रत्यक्ष प्रभाव हैं तो श्रम विभाजन भी हो सकता है, विशेषीकरण भी हो सकता है और सामाजिक संबंधों में परिवर्तन भी हो सकता है। तो डी राइट ऑप्शन है उपयुक्त सभी। पर्यावरणीय विकास के परिप्रेक्ष्य में मनुष्य में कौन सी प्रक्रिया सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? तो वो रूपांतरण भी हो सकती है और अनुकूलन भी हो सकती है। तो डी राइट ऑप्शन है, ए और बी दोनों। वैश्विक व्यवस्था का आधुनिक सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? तो वो है रिटजर। ब्रह्माणीकरण परिवर्तित होकर बना, वो बना संस्कृतिकरण। मॉडर्नाइजेशन ऑफ इंडियन ट्रेडिशन पुस्तक किसने लिखी? तो वो भी लिखी योगेंद्र सिंह ने। किसने संस्कृतिकरण को अग्रिम समाजीकरण कहा है? तो वो योगेंद्र सिंह ने कहा है। कौन सी प्रक्रिया भारत के इतिहास में सार्वभौमिक प्रक्रिया है? संस्कृतिकरण। निम्न में से कौन से कारक संस्कृतिकरण को आगे बढ़ाते हैं? तो पाश्चात्य शिक्षा, लोकोकीकरण और यातायात एवं संचार के साधन। तो डी राइट ऑप्शन है उपयुक्त सभी। किस प्रक्रिया में उच्च स्थिति का दावा काफी समय तक करना पड़ता है? तो वो है संस्कृतिकरण।
समाजशास्त्री ए आर देसाई ने भारतीय समाज के रूपांतरण को बढ़ाने बढ़ा, समझने के लिए डैश को लागू किया। तो ऐतिहासिक भौतिकवाद को। कौन सी प्रक्रिया अन्य विद्वानों के विचारों से संस्कृतिकरण से अधिक प्रभावशाली है? तो वो है असंस्कृतिकरण। क्या संस्कृतिकरण सार्वभौमिक प्रक्रिया है? तो इसका आंसर है हाँ। आतंकवादी आंदोलन के मुख्य नेता किस वर्ग के थे? उच्च वर्ग के थे। भारतीय अर्थव्यवस्था कब से नियोजित अर्थव्यवस्था के रूप में संचालित है? तो वो है एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन से। एक साम्यवादी देश में ए एक दल का शासन होता है। Social movements in India पुस्तक किसने लिखी? तो वो लिखी एम एस ए राव ने। ग्लोबलाइजेशन पुस्तक किसने लिखी? तो वो लिखी मालकम वाटर्स ने। नेक्स्ट है द मॉडर्न वर्ल्ड सिस्टम पुस्तक में uh, में किसका योगदान है? तो वो है आई वॉल वॉलरस्टीन का। भारत में समाजशास्त्र के पिता या जनक कौन कहे जाते हैं? बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जी एस घुर्ये। औद्योगिकरण का भारतीय समाज पर प्रभाव पड़ा है तो वो पड़ा है अधिक खुलापन। सामाजिक आंदोलन महत्वपूर्ण है, है ना, तो किसके लिए? सामाजिक सुधारों के लिए। संस्कृतिकरण द्वारा स्तर ऊपर उठाया जा सकता है निम्न जातियों का। वह कौन सी प्रक्रिया है जिसके द्वारा संस्कृति एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को हस्तांतरित होती है? तो वो होता है समाजीकरण। अभिजात वर्ग के परिभ्रमण का सिद्धांत के साथ किस समाजशास्त्री का नाम जुड़ा है? पेरेटो का। किसने कहा संस्कृति पर्यावरण का मानव निर्मित भाग है? तो वो है हस्कोर्विट्स। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन चेतनात्मक, प्रत्यात्मक एवं आदर्शात्मक संस्कृति से संबंधित है? Sorokin. Social change in modern India पुस्तक किसने लिखी? श्रीनिवास ने। किसने समाज एवं जीव में सादृश्यता प्रतिपादित की? स्पेंसर ने। किस प्रक्रिया का उद्देश्य अर्थव्यवस्थाओं एवं समाजों का उत्तरोत्तर एकीकरण करना है?
वैश्वीकरण। निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत सोरोकिन के सामाजिक परिवर्तन के सांस्कृतिक सिद्धांत से संबंधित नहीं है? तो वो है सामाजिक संतुलन का नियम। अर्बनाइजेशन एंड सोशल चेंज पुस्तक किसने लिखी? तो वो लिखी एम एस ए राव ने। निम्नलिखित में से कौन प्राणी शास्त्रीय उद्विकास सिद्धांत के जनक हैं? तो वो हैं डार्विन। और लास्ट क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित में से कौन सामाजिक परिवर्तन के रेखीय सिद्धांत से संबंधित नहीं है? तो वो हैं ओसवाल्ड स्पेंगलर। ठीक है स्टूडेंट्स, ये आपके सौ क्वेश्चन हो गए, लगभग तेईस मिनट की वीडियो होने जा रही है। तो मैंने ये इसलिए एक्चुअली थोड़ा सा जल्दी बोला ताकि थोड़ा सा जल्दी रिवीजन हो जाए, क्योंकि बहुत सारे सब्जेक्ट्स की बुकलेट्स होती हैं। तो M A Hindi, M A English, M A economics, M A education, M A history, political science, बहुत सारी हैं। ऐसे बी ए के भी बहुत सारे सब्जेक्ट हैं, एम कॉम के हैं, है ना, तो बहुत सारे सब्जेक्ट हैं। तो M A first year private के भी पेपर मैं इस बार अपलोड कर रहा हूँ जो मैंने अरेंज किए हैं न्यू सिलेबस के, तो वो भी आप जो है M A first year history के देखने हैं जैसे, तो उसके आप सोल्ड पेपर के नाम से देख सकते हैं, M A history first year sold paper, unsold paper. तो काफ़ी हेल्प मिलेगी, मैं पूरा पूरा प्रयास कर रहा हूँ, आप प्लेलिस्ट देखिएगा, आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। चैनल सब्सक्राइब करके दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा ताकि उनका भी बेनिफिट हो जाए। N T A NET, T G T, P G T के लिए आप इन वीडियोस को देख सकते हैं, आपकी काफ़ी हेल्प होगी। ठीक है स्टूडेंट्स, मेरी तरफ से आप सभी को best of luck, thank you.